Hello guys, welcome back to my new blog. आप लोग कैसे हो? I hope आप लोग अच्छे होंगे।
दोस्तों अभी सुबह का टाइम हो रहा है, आप लोग सभी को गुड मॉर्निंग। और देख देखिए मेरे किचन में क्या बन रहा है आज। मैं बना रही हूँ लच्छा पराठा। मेरे बच्चे लोगों को बहुत पसंद है, तो इन लोगों का डिमांड था कि लंच में देना लच्छा पराठा। और ये पनीर की सब्ज़ी मैं बनाई हूँ और लच्छा पराठा। तो एक पराठा बन चुका है, एक बना रही हूँ और एक अभी बेलने के लिए रखा हुआ है। तो मैं ज़्यादा नहीं बनाऊँगी, बस सिर्फ लंच के लिए ही बनाऊँगी, सबको दूँगी जितना लंच की ज़रूरत है, फिर मैं रोटी बनाऊँगी। और देखिए इधर हस्बैंड भी तैयार होके निकल रहे हैं। और गाइस मैं मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि इतना बढ़िया लच्छा पराठा मेरे से कैसे बन गया। बहुत ही अच्छा बना था और मुझे विश्वास नहीं हो रहा था कि मैं ही बनाई हूँ। और ये देखिए बना रही हूँ अभी मैं अरहर की दाल। आज मुझे मन हो रहा था कि अरहर की दाल खाने का, तो मैं सोची चलो बनाती हूँ, आप लोग के साथ शेयर भी कर लेती हूँ। तो हम लोग के बिहार में जो है ना, अरहर की दाल को सबसे पहले ड्राई रोस्ट करते हैं। हल्का सा ड्राई रोस्ट करना है, ज़्यादा इसे जलाना नहीं है। उसके बाद जब ये ठंडा हो जाए तो धो के कुकर में डाल देती हूँ और नमक हल्दी डाल देती हूँ। तो एक्चुअली ये जो थोड़ा सा ड्राई रोस्ट करने से इसका टेस्ट एकदम ही अलग हो जाता है और बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। हमारे गांव में इसी तरीके से अरहर की दाल बनती है। और ये देखिए जब मैं इधर आई तो देख रही हूँ कि इधर भी आलू प्याज पड़ा हुआ है। एक्चुअली कल जो शाम को मेरे हस्बैंड आए थे तो सब्जी लेकर आए थे, तो हरी सब्जी तो फ्रिज में रख दिया था और आलू प्याज तो मैं बाहर रखती हूँ। तो आलू प्याज को अभी मैं अरेंज कर लेती हूँ, क्योंकि आप लोग को पता ही है कि जो सामान जहाँ रहता है मुझे ही करना पड़ता है, नहीं तो वैसे का वैसे ही रह जाएगा। तो ये जो प्याज है मैं बास्केट से खाली कर ली पहले, क्योंकि ये पहले का प्याज था। मीन्स मुझे लगता है कि श्राद्ध के पहले ही प्याज लाए थे, क्योंकि हम लोग उसी समय से प्याज खाना बंद कर लिए थे। तो वो प्याज कहीं ख़राब नहीं हो जाए इस वजह से मैं उसको पहले यूज़ कर लूँगी, इसीलिए वजह सबसे पहले मैं नया प्याज रखी, फिर पुराना प्याज रखी हूँ। और सेम इसी तरीके से आलू में भी करती हूँ। तो देखिए सबसे पहले पुराना आलू को निकाल ली हूँ और ये नया आलू मैंने रख दिया। तो पॉलीथीन नहीं पलटती हूँ क्योंकि पॉलीथीन में बहुत ज़्यादा डस्ट होता है आलू में। तो एक एक करके आलू को इस तरीके से सजा दिया है मैंने। फिर आलू के ऊपर ही प्याज का बास्केट रख दिया है मैंने।
तो गाइस अभी दोपहर का टाइम हो रहा है और दोपहर में अभी जो है ना मैं बच्चे को लेके आऊँगी, बच्चे को फिर खाना बनाऊँगी। मीन्स खाना बन बन ही चुका है, दाल बन चुका है, चावल बनाऊँगी और सबको खाना दूँगी। तो दोस्तों वीडियो में कंटिन्यू रहिएगा।
और दोस्तों बच्चे बच्चे लोग आ गए स्कूल से, इन लोगों को खाना भी मैंने दे दिया है। और ये देखिए दाल इस तरीके से बना हुआ है और चावल मैं बनाई थी तो बच्चे लोग को दे दी हूँ, तो थोड़ा ही चावल है और ऐसे ही मुझे चावल मना था तो मैं थोड़ा सा ही बनाई थी अपने लिए।
और बच्चे लोग देखिए चावल दाल खा रहे हैं और ये लोग बिना टीवी का तो खाएंगे नहीं, तो टीवी होना चाहिए खाने के समय। ये लोग टीवी देखते हुए खाना खा रहे हैं और फिर मैं भी खाऊंगी ये लोग को खाने के बाद। तो आज मुझे मन हो रहा था कि पकोड़े खाने का मन हो रहा था, तो मैं सोची पहले इन लोगों को खाना खाने देती हूँ फिर मैं पकोड़े बनाऊँगी, क्योंकि अगर मैं पहले बना लूँगी तो ये लोग खाएंगे नहीं, चावल दाल पकोड़े ही खाना चाहेंगे। और ये देखिए यहाँ पर कितना सारा फूल वगैरह सब cleaning का काम चल रहा है मेरे यहाँ, हम लोग सफाई कर रहे हैं घर का, लेकिन मैं वीडियो बना नहीं पा रही हूँ। लेकिन आप लोगों को दिखा दिया कि ये जो भी डेकोरेशन आइटम है सबको मैं धो रही हूँ धीरे धीरे, धो के सूखा हुआ रहेगा ना तो फिर सजाना आसान हो जाता है। और ये देखिए तो कुछ फूल वगैरह तो सूख चुका था, कुछ नहीं सूखा था जो कि बालकनी में है। और इधर मैं आ रही हूँ पकोड़े बनाने के लिए, तो पकोड़े बना रही हूँ आलू की, क्योंकि मेरे पास सिर्फ आलू था और प्याज, तो और बैगन भी था, लेकिन गैस बैगन मैं अभी नहीं खा रही हूँ, तो आलू का ही मैं बना रही हूँ। और ज़्यादा बनाऊँगी नहीं, सिर्फ एक आलू का बना रही हूँ, क्योंकि ज़्यादा पकोड़े भी नुकसान करता है और मुझे मना भी है, तो एक ही आलू का बना रही हूँ। और मेरे हस्बैंड को जो है ना प्याज का पकौड़े पसंद है, तो प्याज थोड़ा सा बेसन बच गया था तो उसी में प्याज कट करके डाल दूँगी और थोड़ा सा प्याज का पकौड़े बना लूँगी। तो गैस पे प्याज के पकौड़े का भी वीडियो बनाई थी, लेकिन वीडियो पता नहीं कहाँ चला गया, डिलीट हुआ या इस स्पेस के कारण वीडियो शूट ही नहीं हुआ, ये मुझे पता ही नहीं है। और वीडियो वो अभी है ही नहीं मेरे गैलरी में। तो बस मैं बोल ही देती हूँ कि मैं प्याज का ही पकौड़े बनाई थी और हम लोग सब खाए थे, खाने का वीडियो मैंने लिया था, लेकिन वो सब कुछ भी नहीं आया। और पकौड़े वगैरह मैं बनाई, बच्चे लोग को भी दी, और एक पापड़ भी मैं तली थी क्योंकि मुझे मन हो रहा था पापड़ खाने का। और हम लोग खा पी लिए, मीन्स हम लोग सबको खा लिए। उसके बाद मैं किचन क्लीन कर ली।
दोस्तों हम लोग खा पी लिए हैं खाना, और मैं बहुत दिनों बाद आज मुझे लगा मैं पकौड़े बनाई थी, मुझे पकौड़े बहुत पसंद है और मैं बनाई थी पकौड़े, लेकिन मैं थोड़ा सा ही खाई, मैं ज़्यादा बनाई नहीं थी क्योंकि अभी तेल वाला तला हुआ मुझे खाना मना है। फिर भी मैं थोड़ा सा खा ली क्योंकि मुझे अच्छा लगता है, मुझे पसंद है। और क्या करूँ, सब कुछ मना कर रखा है डॉक्टर ने, लेकिन कुछ ना कुछ तो खाना ही पड़ेगा ही ना। खट्टा ठंडा फल जैसे कि मौसमी, ऑरेंज, ये सब खाना मना कर दिया है। पीनट, जो ड्राई फ्रूट्स वगैरह है, मैंने हर चीज़ ही मना किए हुए हैं। अब समझ में नहीं आता क्या खाऊं क्या नहीं, फिर भी मैं खा लेती हूँ। तला भुना भी मना किया है, फिर भी मैं खा लेती हूँ थोड़ा बहुत। और दोस्तों अभी सारा किचन का क्लीन, सारा किचन का काम भी हो गया है, किचन क्लीन कर लिया है।
और क्लीन करने के बाद मैं सोच ही रही थी कि थोड़ा सा रेस्ट करूँगी, फिर मेरे हस्बैंड बोले कि नहीं थोड़ा सा सफाई कर लेते हैं। तो चूँकि मुझे डस्ट से एलर्जी है तो मैं डस्टिंग का काम नहीं करती हूँ, डॉक्टर ने एकदम ही साफ मना किया है, क्योंकि मुझे ऐसे ही प्रॉब्लम है तो और करूँगी तो और ज़्यादा हो जाएगा। तो मेरे हस्बैंड ने पूरा डस्टिंग किया था, मैं कुछ भी नहीं की, मीन्स थोड़ा बहुत की, विदाउट डस्टिंग वाला, बिना डस्टिंग का जो काम होता है ना वो सब मैं काम की हूँ। जैसे पोंछने उछने का काम होता है वो मैं किया, मैंने किया। और रिया पूरा अपना रेक समेटी है, झाड़ी है। तो गैस मैं ज़्यादा वीडियो बना ही नहीं पाई, थोड़ा बहुत वीडियो मैं बनाई हूँ जो कि आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। और हुआ क्या था ना कि मैं वीडियो बनाना ही भूल गई थी, बाद में ध्यान आया कि मुझे तो cleaning का वीडियो बनाना चाहिए था, लेकिन अब देखती हूँ दूसरे रूम का जब सफाई करूँगी तो फिर आप लोग के साथ cleaning का वीडियो शेयर करूँगी, क्योंकि अभी दिवाली की cleaning हर घर में हो रही है और होना भी चाहिए। अभी नहीं करेंगे तो फिर टाइम आ जाएगा तो फिर मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि दिवाली के समय तो सिर्फ हम लोग शॉपिंग करेंगे, बाहर का बाहर का काम होगा और घर का डेकोरेशन होगा, सफाई तो अभी ही करना होगा। और गैस कुछ दिनों में फिर करवा चौथ आने वाला है, करवा चौथ की तैयारी भी होगी, तो इसीलिए हम लोग diwali cleaning जो है ना करना स्टार्ट कर दिए हैं। डस्टिंग वगैरह मैं नहीं करती हूँ, हस्बैंड कर लेते हैं। फिर जो पोंछने का काम होता है मैं करती हूँ, और जो भी डिस्कार्ड होता है ना, जो सामान यूजलेस है, यूज नहीं कर रही हूँ बहुत दिनों से, तो वो मैं फेंक देती हूँ। तो वो सारा काम मेरा है, ये सारा काम मैं करती हूँ, क्योंकि इसमें डस्टिंग ज़्यादा होता नहीं है। तो दोस्तों वीडियो में कंटिन्यू रहिए, थोड़ा बहुत जो भी मैं वीडियो बनाई हूँ cleaning का आप लोग के साथ शेयर किया है, आप लोग देखो।
दोस्तों देखिए यहाँ पर घर की सफाई चल रही है, तो डस्टिंग का काम मैं नहीं करूँगी, मेरे हस्बैंड करेंगे। और रिया का ये रूम है, रिया के रूम की सफाई हो रही है। एक दिन एक दिन में हम लोग एक ही रूम का सफाई कर पाते हैं। और रिया जो है ना, इस रूम में रिया का ही सारा सामान है, मैक्सिमम सामान। तो देखिए रिया का ये रेक है, सेल्फ, जिसमें कवर भी था, लेकिन कवर वो फाड़ चीर के देखिए ये पॉलीथीन में पड़ा हुआ है, क्योंकि एकदम ही फट गया था और पता नहीं चूहा भी काट दिया था, तो वो डस्टबिन में चला जा चुका है, अब नया ख़रीदना होगा। तो रेक में जो भी इसका गुड़िया और जो भी खिलौना सब था वो सब अपना सफाई कर रही है। और ये देखिए गद्दा वगैरह सब बालकनी में मैंने रख दिया है, और क्योंकि ये धूप भी लग जाएगा थोड़ा सा बाहर। और सारा सामान निकाल के देखिए सारा सामान इधर बालकनी में रख दिया है, सारा सामान।
दोस्तों सारा cleaning वगैरह हो गया और टाइम लग ही जाता है, और रात हो गए, मीन्स शाम का टाइम हो गया था। शाम वाम दे के अभी मैं बैठी हूँ, और थोड़ा सा काढ़ा मैं बनाई थी तुलसी का, वो मैं पी ली हूँ, मीन्स सबको दिया है। और इसका ही मैं वीडियो नहीं बना पाई, आप लोग को पता ही है कि काढ़ा कैसे बनाते हैं, इसी वजह से मैंने वीडियो नहीं बनाया। और मैं अभी बनाऊंगी कुछ खाना, तो खाना में देखती हूँ कुछ मूंग और चना है तो उसी का मैं छोले बनाऊंगी। मीन्स छोले मीन्स क्या, उसे सिर्फ फ्राई करना है, फ्राई करके भी बहुत अच्छा लगता है क्योंकि कम समय में बन जाता है। तो चलिए वीडियो में कंटिन्यू रहिए और देखिए मैं कैसे बनाती हूँ ये छोले।
दोस्तों यहाँ पे देखिए मैं बना रही हूँ चना। हम लोग के बिहार में इस, इस तरीके को चना को कहते हैं छोले। तो मैं छोले बना रही हूँ, छोले नहीं सॉरी घुगनी बोलते हैं। तो तेल में मैं डाली हूँ, डालूँगी थोड़ा सा जीरा, हरी मिर्च डालते हो हरी मिर्च डाल दो, हींग डाल दो और बारी और प्याज कट करके मैं डा, डाला है। मैं हरी मिर्च नहीं डाली हूँ, बच्चे लोग खाते नहीं है इसी वजह से। और प्याज जब भून जाए तो इसमें मैं डालूँगी नमक, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, ये सब भून के जो चना और मूंग मैं स्प्राउट्स के लिए बनाई थी वो एक्चुअली जो है ना बचा हुआ था और मुझे अभी कुछ बनाने का मन नहीं हो रहा था, तो मैं सोची यही बना देती हूँ, जल्दी से पक जाएगा और सबको अच्छा भी लगेगा। तो यही मूंग और चना मैं इसमें डाल दी हूँ और थोड़ा सा भून के थोड़ा सा मैं पानी डाल दूँगी तो इसे अच्छे तरीके से एकदम ही सॉफ्ट हो जाता है और ये गरम गरम अच्छा लगता है। और हमारे बिहार में इसे घुगनी कहते हैं। आप लोग क्या कहते हो बताना, और हम लोग को बहुत ही अच्छा लगता है।
ये वीडियो कैसा लगा? अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए take care and bye bye.